कुरुंतियों के नाम पॉलूस प्रेवित की दूसरी पत्री, दस्वा अध्याए मैं वही पॉलूस जो तुम्हारे सामने दीन हूँ, परंतु पीठ पीछे तुम्हारी और साहस करता हूँ, तुमको मसीह की नम्रता और कोमलता के कारण समझाता हूँ, मैं यह बिंती करता हूँ कि तुम्हारे सामने मुझे निर्भै होकर साहस करना न पड़े, जैसा मैं कितनों पर जो हमको शरीर के अनुसार चलने वाले समझते हैं, वीरता दिखाने का विचार करता हूँ, क्योंकि यदिपी हम शरीर में चलते फिरते हैं, तो भी शरीर के रहे सुछी बात को जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठती हैं, खंडन करते हैं, और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आग्याकारी बना देते हैं, और तैयार रहते हैं, कि जब तुम्हारा आग्या मानना पूरा हो जाये, तो हर एक प्रकार के आग्या नम आनन वैसे ही हम भी हैं क्योंकि यदि मैं उस अधिकार के विशे में और भी घमंड दिखाऊं जो प्रभु ने तुम्हारे बिगारने के लिए नहीं पर बनाने के लिए हमें दिया है तो लज्जित नहूंगा यह मैं इसलिए कहता हूं कि पत्रियों के द्वारा तुम्हें डराने वाला ना ठैरो क्योंकि कहते हैं कि उसकी पत्रियां तो गंभीर और प्रभावशाली हैं परन्तु जब देखते हैं तो वह देह का निर्बल और वक्तबि में हलका जान पड़ता है सो जो ऐसा कहता है कि वह यह समझ रखे कि जैसे पीठ पीछे पत्रियों में हमारे वचन है वैसे ही तुम्हारे सामने हमारे काम भी होंगे क्योंकि हमें यह हियाओ नहीं कि हम अपने आपको उन में से ऐसे कितनों के साथ गिने या उन से अपने को मिलाएं जो अपनी प्रशिंसा करते हैं और अपने आपको आपस में नाप तौल कर एक दूसरे से मिलान करके मूर्ख ठैरते हैं, हम तो सीमा से बाहर घमंड कदापी न करेंगे, परंतु उसी सीमा तक जो परमेश्वर ने हमारे लिए ठैरा दी है, और उसमें तुम भी आ गए हो और उसी के अनुसार घमंड भी करेंगे, क्योंकि हम अपनी सीमा से बाहर अपने आपको बढ़ाना नहीं चाहेते जैसे कि तुम तक न पहुँचने की दशा में होता, बरन मसी का सुसमचार सुनाते हुए तुम तक पहुँच चुके हैं, और हम सीमा से बाहर औरों के परिश्रम पर घमंड नहीं करते, परंतु हमें आशा है कि जियों जियों तुम्हारा विश्वास बढ़ता जाएगा, त्यों त्यों हम अपनी सीमा की अनुसार तुम्हारे कारण और भी बढ़ते जाएंगे, कि हम तुम्हारे सिवानों से आगे बढ़कर सुसमचार सुनाएं, और यह नहीं कि हम औरों की सीमा के भीतर बने बनाए कामों पर घमंड करें, परंतु जो घमंड करें, वह वह नहीं, परंतु जिसकी बड़ाई प्रभू करता है, वही ग्रहन किया जाता है.